नमस्कार दोस्तों, मैं Dr supri DUTTA, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है मेरा चैनल Homeo Care tips में। तो दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर जिसका नाम है बीपीएच यानी बेनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेशिया के बारे में बताऊंगा और उसके लिए एक बहुत ही बेहतरीन कारीगर homeopathic medicine Sabal serrulata के बारे में भी रिव्यू दूंगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, कहीं भी स्किप बिल्कुल ना कीजिएगा, पूरी विस्तार से बताने वाला हूँ। बट उससे पहले आप सभी से निवेदन है कि अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक जरूर कर दे और साथ ही साथ मेरे चैनल को subscribe कर दे और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूले दोस्तों। तो दोस्तों Sabal serrulata मदर टिंचर के बारे में जानने से पहले हमें बीपीएच और prostate ग्लैंड की लोकेशन की एक एटलीस्ट रफ आइडिया होनी चाहिए। तो दोस्तों बात करते हैं बीपीएच यानी बेनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेशिया, जो कि एक कंडीशन है। ये तब होता है जब हमारा prostate ग्लैंड Enlarged हो जाता है। अब Prostate क्या होता है ये शायद मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये एक ग्लैंड है, एक ग्रंथि है जो कि मेल यूरिनरी ऑर्गन में सिचुएटेड होती है। इसका सिचुएशन की अगर बात करें तो ये ठीक हमारा यूरिनरी ब्लैडर के नीचे सिचुएटेड होता है, जैसे कि आप इस पिक्चर पर देख पा रहे हैं। और इसका अमूमन जो साइज होता है वो है 20 टू 30 ग्राम नॉर्मल साइज होती है दोस्तों ये। और पेशाब की नाली जिसे हम लोग यूरेथ्रा कहते हैं वो इसका एकदम ठीक पासिंग थ्रू होकर निकलता है दोस्तों। तो दोस्तों अब शायद आपको पता चल चुका होगा इसका लोकेशन के बारे में। तो दोस्तों जैसे कि मैंने कहा कि पेशाब की नाली prostate ग्लैंड थ्रू होकर निकलता है, तो जैसे जैसे prostate ग्लैंड बढ़ना शुरू हो जाता है वैसे वैसे ही यूरिनरी ब्लैडर पर भी असर होना शुरू हो जाता है दोस्तों। और पेशाब की जो नाली होता है यूरेथ्रा, वहाँ कंट्रैक्शन होना शुरू हो जाता है और एज ए रिजल्ट यूरिन से संबंधित सारे समस्याओं का दिखना शुरू हो जाता है, जैसे कि पेशाब में जलन होना, पेशाब रुक रुक के होना या फिर पेशाब ना होना दोस्तों। तो इसी कंडीशन को दोस्तों मेडिकल टर्म पर हम लोग बेनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेशिया कहते हैं दोस्तों। दोस्तों वैसे तो ये 40 साल उम्र के बाद पेशेंट में देखने को मिलती है, लेकिन कभी-कभी दोस्तों ये कम उम्र की युवाओं में भी ये समस्या देखी जा रही है, जिसे युवाओं में प्रोस्टाइटिस कहते हैं। और अगर सही समय पर इसे अगर ट्रीट नहीं किया गया तो ये आगे जाकर दोस्तों prostate कैंसर जैसी कंडीशंस में भी डेवलप हो सकती है। दोस्तों अब बात करते हैं इसका साइन एंड सिम्टम्स की। तो दोस्तों सबसे बड़ी कंप्लेंट पेशेंट को ये होता है कि रात को पेशेंट को बार-बार पेशाब के लिए जाना पड़ता है, हर एक आधा एक घंटा में पेशेंट को यूरिन पास करने के लिए टॉयलेट जाना पड़ता है और ये यूरिन बिल्कुल भी क्लियरली नहीं होता है, ड्रॉप बाय ड्रॉप गिरता है और पेशाब में बहुत जलन रहता है दोस्तों। दोस्तों बात यह है कि हमें पता कैसे चलेगा कि हमें बीपीएच या प्रोस्टाइटिस है। तो दोस्तों केस को डायग्नोस करने का कई सारे उपाय है, जैसे कि digital rectal exam, urine test या पीएसए ब्लड टेस्ट यानी prostate स्पेसिफिक एंटीजन टेस्ट, और भी कई सारे उपाय है जैसे कि अल्ट्रासोनोग्राफी केयूवी रीजन का, और कभी-कभी दोस्तों डोपलर टेस्ट भी रिकमेंडेड रहता है पेशेंट को। वो तब कराई जाती है जब डॉक्टर को prostate कैंसर का आशंका लगी रहती है दोस्तों।
दोस्तों अब बात करते हैं Sabal serrulata मदर टिंचर के बारे में। दोस्तों Sabal serrulata मदर टिंचर एक प्लांट बेस्ड मेडिसिन है। इसका पौधा ज़्यादातर यूएसए की कैलिफोर्निया में पाई जाती है। दोस्तों इसका जो फ्रूट है दोस्तों उसी को एक्सट्रैक्ट करके ये दवा बनाई जाती है और इसका फ्रूट का अगर टेस्ट की अगर बात करें तो थोड़ा सा स्वीट एंड थोड़ा सा स्पाइसी होता है। दोस्तों दोस्तों ये दवा मेजर रोल प्ले करता है मेल जेनाइटो यूरिनरी ऑर्गन पर, यानी Prostate ग्लैंड पर होता है इसका सबसे ज़्यादा असर। दोस्तों Prostate की साइज़ को कम करने में इसका सबसे बड़ा रोल रहता है। ये पेशेंट में न्यूट्रिटिव एक्शन को एनहेंस करता है, आपका Prostate की टिश्यूज़ को बिल्डअप करता है दोस्तों, सो दैट इन फ्यूचर आपको इस तरह का समस्या का सामना ना करना पड़े। तो होल ओवर मेल्स के अंदर जेनाइटो यूरिनरी ऑर्गन पर बहुत अच्छा असर होते हुए देखा गया है दोस्तों इस दवा का, चाहे वो एपिडेमिक ऑर्काइटिस का प्रॉब्लम हो या फिर बीपीएच का प्रॉब्लम हो या फिर दोस्तों युवाओं में प्रोस्टाइटिस का प्रॉब्लम हो, इन तमाम रीजंस में बहुत अच्छा रिजल्ट्स देखने को मिलता है इस दवा से दोस्तों। और मेरा क्लिनिकल प्रैक्टिस की अगर बात करें तो मैं काफ़ी यूज़ करता हूँ इस दवा को और मुझे कहीं ना कहीं दोस्तों बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है इस दवा से। दोस्तों अगर आपको ये दवा यूज़ करना है तो फिर आप बिल्कुल कर सकते हो। आप 15-15 बूंद करके दिन में 3 बार हाफ कप पानी में मिलाकर ले लीजिए दोस्तों। लेकिन आपको अगर बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो फिर आप, आप इस दवा को अपना कॉन्स्टिट्यूशन दवा के साथ ले दोस्तों, ठीक है। अगर आपको इस विषय से रिलेटेड मुझसे और कुछ जानकारी चाहिए तो फिर आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मैं मेरा व्हाट्सअप नंबर और ईमेल आईडी दोनों वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। Thank you very much for being the part of my video and have a good day.